हरियाणा प्रदेश में पंचायतों के गठन के बाद अब जिला परिषद के चेयरमैन बनाने को लेकर के प्रक्रिया चल रही है। कहीं भारतीय जनता पार्टी तो कहीं जननायक जनता पार्टी जो है अपने चेयरमैन या वाइस चेयरमैन के तौर पर अभी तक चुनावों के अंदर नजर आ रही है। हमारे साथ जननायक जनता पार्टी के प्रधान महासचिव Digvijay Chautala हैं, उनसे बातचीत करेंगे। आपके पास अगर हम बात करें एक और झज्जर का, दादरी का और कैथल का प्रभार है पार्टी की तरफ से, किस तरीके से अभी तक वहाँ चुनाव संपन्न हुआ है? कैथल के अंदर चेयरमैन आप बना चुके हैं, इसको और क्या जानकारी देंगे?
झज्जर का चुनाव हम दोनों मिलकर के लड़े और ओम प्रकाश धनखड़ जी और हमने सबने मिलकर के जो प्रयास किया उसमें हमें सफलता मिली। कल भी हम मिलकर के लड़े, हमें जीत मिली, दोनों पार्टियां जीती अच्छे बहुमत से। और दादरी का चुनाव शेष है, उसमें भी हम दोनों पार्टियां मजबूती से जीत जाएंगी। जहां तीनों मेरे को प्रभार मिला और अन्य जगहों पर भी पार्टी बहुत अच्छा कर रही है, गठबंधन बहुत अच्छा कर रहा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि प्रत्येक नेता जब भी कोई जीतता है तो ये कहता है कि गठबंधन जीता है, दोनों पार्टियां जीती हैं, दोनों पार्टियों के नारे लगते हैं, दोनों पार्टियों के कार्यकर्ताओं में उत्साह आ रहा है।
उत्साह तो है सर,
बारह में से सिरसा को छोड़ के बाकी सभी जीत सीटों पर जो है गठबंधन जीतेगा।
गठबंधन जीतेगा, लेकिन फरीदाबाद, गुरुग्राम, जींद ये आपके खाते में आ चुके थे, लेकिन अब हमने देखा कि मुख्यमंत्री जी दौरा करते हैं तो फरीदाबाद का जो चेयरमैन है वो भाजपा की तरफ जो है जाकर के मिल जाते हैं।
ऐसा नहीं है, वो जाके
आपसी खींचतान भी दिखाई दे रही है क्या इसमें किसी तरीके?
ऐसा नहीं है। उसने ये कहा है कि मैं क्योंकि यहाँ पर जो है ना वहाँ के केंद्रीय मंत्री हैं, उनका भी एक अलग अस्तित्व है, तो मैं उनके पास भी जाऊँगा, मैं दुष्यंत जी के पास भी जाऊँगा, मैं सबके साथ चलूँगा। मगर वो मुझे ये उम्मीद है कि सबको साथ लेकर के, मकसद क्या है, मकसद तो लोगों के बीच में जाने का है, लोगों को जो है ना, लोगों के काम हो। और ये महकमा क्योंकि जजपा के पास है, ऐसे में वो जजपा की सोच ही रहेगी कि लोगों को अंतिम व्यक्ति तक जो है जिला परिषद चेयरमैन के कोटे का जो फायदा है वो मिले।
फतेहाबाद के अंदर भी आज चुनाव हुआ है सर, किस तरीके से उसके रिजल्ट सामने आएंगे?
फतेहाबाद चुनाव हम जीते हैं और गठबंधन जीता है, वहाँ भी आपने देख लिया, भाजपा जजपा मिलकर के लड़ी और बहुत अच्छी तरीके से जीती।
जी, एक सर कंट्रोवर्सी भी सामने आ रही है। अभय चौटाला ये कह रहे हैं कि नफे सिंह राठी का जो मामला सामने आया जगदीश नंबरदार की आत्महत्या के बाद, कि वो जजपा के जो है पदाधिकारी हैं जिन्होंने ये पूरी वीडियो जो है वो रिकॉर्ड की है और कहीं ना कहीं षड्यंत्र रचा गया है मेरी यात्रा से पहले, क्या कहेंगे आप?
मैं उनकी यात्रा पे तो कमेंट नहीं करूंगा क्योंकि उसको लेकर के कोई ज़्यादा सा सीरियस नहीं है। रही बात नफे सिंह राठी जी जब हमारी पुरानी पार्टी में थे तो इसलिए इस बात को लेकर के बहुत चर्चा होती थी, नेशनल टीवी पर भी चर्चा होती थी कि इनेलो के अंदर एक ऐसा व्यक्ति है जो गुंडों से घिरा हुआ है, गूंज से घिरा हुआ है, और वो हर वक्त कभी ना कभी किसी ना किसी कंट्रोवर्सी में कहीं कब्जा कर लिया, कहीं किसी और तरह की बदनामी, जिससे पार्टी को भी झेलना पड़ता था। इसीलिए चौटाला साहब ने उनको पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया था।
निरंतर बहादुरगढ़ के अंदर नफे सिंह राठी और उनके परिवार के लोगों का इस तरह का चरित्र रहा, ये आप भी जानते, मैं भी जानता हूँ। और अब ये इतना बड़ा मामला आना, इसमें नैतिकता के तौर पर पहली बात तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए, और दूसरा एसआईटी जो बनी है उसकी जांच तेजी से करे। हरियाणा की एक पार्टी का प्रदेशाध्यक्ष है, चाहे उस पार्टी का कोई अस्तित्व ज़्यादा ना हो, मगर किसी के प्रदेशाध्यक्ष पर इतने बड़ा लांछन और दाग लगना, तो मैं मानता हूं उसकी जांच गहराई से होनी चाहिए और गहराई के साथ साथ जो है कार्रवाई होनी चाहिए।
अभय चौटाला भी यही कह रहे हैं जांच होनी चाहिए और सीबीआई जांच हो, हमारे न-, नफे सिंह राठी के मामले की भी और संदीप सिंह के मामले की भी।
हाँ, तो जो वो चाह रहे हैं, सरकार अगर ठीक समझती है तो सीबीआई जांच भी हो जानी चाहिए, क्या दिक्कत है?
सर, पंचायतों के अंदर जो ई टेंडरिंग है उसका काफ़ी विरोध चल रहा है। आप क्या अभी बता रहे थे कि क्योंकि महकमा हमारे पास है, लोग काम कराएंगे, लेकिन क्या आपको लगता है ई टेंडरिंग ठीक है?
भाई दो लाख तो बहुत कम है, सरपंच जो बनता है वो दो लाख में काम नहीं चला सकता। दो लाख में तो अब जो है ना छोटी सी गली भी नहीं बनती। तो ये ब्यूरोक्रेसी इस तरह की चीज़ें कई बार जो है ना पॉलिटिकल will अलग होती है, ब्यूरोक्रेसी अपना वो करती है। इसीलिए मैं ब्यूरोक्रेसी का इस मामले में जो है ना थोड़ा सा विरोध करता हूं कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सरपंच के हाथ मजबूत हो, चुना हुआ नुमाइंदा है, अगर सिर्फ अधिकारी के हाथ मजबूत होंगे तो चुने हुए नुमाइंदे की कोई कीमत नहीं रहेगी।
आपको लगता है ई टेंडरिंग से अधिकारी का हाथ
मैंने कहा कि ऐसा ऐसा ना हो जिससे किसी को सड़कों पर उतरना पड़े। सरकार को सबको साथ, सरकार के लिए ब्यूरोक्रेसी इंपॉर्टेंट नहीं है, सरकार के लिए चुनावा प्रतिनिधि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो उसको पांच साल बाद दोबारा जनता में जाना है। और ब्यूरोक्रेसी को तो भाई रिटायरमेंट तक मौज लूटनी है, उसको कोई हटा नहीं सकता ना जी। ब्यूरोक्रेट को कौन हटा सकता है? आईएएस अफसर को, एचसीएस अफसर को कौन हटा सकता है?
कितनी होनी चाहिए पावर आपके हिसाब से?
नहीं, ये कोई बात नहीं, ये तो वो तो जो अब उनकी मांग है उसको पूरा कर देना चाहिए। जैसे पहले था वैसा ही उस सिस्टम को रखना चाहिए। क्यों बदल रहे हैं? मैं तो ये कहता हूं कि इसको एमिकेबली रिजॉल्व करें जिससे सरकार पर कोई उंगली ना उठे।
ये आप अपने नेता से भी कहेंगे जो उप मुख्यमंत्री के तौर पर गठबंधन।
बिल्कुल निश्चित तौर पर हम कह भी रहे हैं, मेरी मदर ने भी पीछे कहा है, बारडा के अंदर भी उनने खुल के कहा है कि ऐसा ना करें सरपंचों के साथ जिससे सरपंचों को सड़कों पर उतरना पड़े।
राहुल गांधी की यात्रा को लेकर के क्या कहेंगे सर? टी, टी शर्ट काफ़ी ट्रेंडिंग है उनकी और यात्रा हरियाणा से भी दो चरण में गुजर गई है। कांग्रेस कह रही है कि 2024 की बानगी है ये।
नहीं, इससे कोई कांग्रेस को फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने पहले भी कहा था कि राहुल गांधी जितना कम बोलेंगे उतना ठीक रहेगा, और उनने भी कहा था कि त्रिवेंद्रपुरम में कि मैं बोलूंगा नहीं चलूंगा, मगर वो बीच में बोलने लगे और बोल करके उनने फिर से सारा खो दिया। तो ऐसा नहीं है कि यात्राएं जो है ना, जो संघर्ष का पथ है वो कोई काम नहीं आता, काम तो आता ही है। हमने भी यात्रा की थी, हम दस सीटें लोकसभा में पहले हारे थे, फिर यात्रा की, बत्तीस सीटें जीते थे हरियाणा में डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी की यात्रा की बात, और एक तूफान आ गया था। मगर इस यात्रा में राहुल गांधी को जो लोग सीरियस समझ रहे थे कि बदले हुए राहुल गांधी हैं, वैसा वो नहीं बन पाए। और ये अब टी शर्ट जो है ना पॉलिटिशियन को लोगों जैसा दिखना है, तो टी शर्ट भी उसलिए उन्होंने पहनी थी, वहाँ गर्मी थी, अब यहाँ सर्दी है। क्या आप टी शर्ट में या मैं टी शर्ट के अंदर जो है ना जा सकते हैं? बाहर नहीं जा सकते क्योंकि ठंड है। ठंड और गर्मी दो अलग सीजन है, तो इसलिए अब उनको जैकेट पहन लेनी चाहिए। इसमें कोई वो बड़प्पन नहीं है, ये कोई शो ऑफ स्ट्रेंथ नहीं है। कोई
एक सांसद की भी आज जान चली गई है सर यात्रा।
हाँ मतलब ये चलो मैं उस बात पे तो नहीं कहूँगा, परमात्मा उनकी आत्मा को शांति दे और किसी का जाना गलत है, मगर राहुल गांधी को क्योंकि वो एक आइडल हैं, उनको अब लोगों को अब वो उनको देखो देख दो चार पांच और टी शर्ट पहन लेंगे तो क्या उससे कोई वो फायदा नहीं, नुकसान होगा।
शुक्रिया बात करने के लिए। तो जननायक जनता पार्टी के प्रधान महासचिव हमारे साथ, और सीधे तौर पर जिस प्रकार से जिला परिषद को लेकर के चुनाव चल रहा है, उनका कहना है कि सिरसा को छोड़ करके सभी जगह गठबंधन के जो उम्मीदवार हैं उन्हीं की जीत होगी। और इसी के साथ साथ ई टेंडरिंग को लेकर के भी उन्होंने कहा कि दो लाख की राशि काफ़ी कम है, इसमें इजाफा हो या फिर ये पहले की तरह ही कर दिया जाए, अफसरशाही को भी ये बात समझनी चाहिए। चंडीगढ़ से कैमरामैन जसबीर के साथ जितेंद्र चौधरी, Khabrain Abhi Tak.